तो दोस्तों, कुछ लोगों के पास नहीं बची कोई स्क्रिप्ट, इसलिए बन जाते हैं वे फेमिनिस्ट। दोस्तों, हम किसी भी वायलेंट या हीनियस सोच को ना सपोर्ट कर रहे हैं, ना ही डिफेंड कर रहे हैं। हम आपके सामने एक अनबाइस्ड एनालिसिस ला रहे हैं जो रिसेंटली ज़्यादा ही ट्रेंड कर रही है। वैसे आप समझ ही गए होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हाँ, bois locker room. पर उससे पहले हम आपको छः साल पीछे लेके जाना चाहते हैं। जैसे भारत में समय समय पर वीडियो वायरल होती रहती हैं, उस समय भी दो बहनें तीन लड़कों की पिटाई करती हुई वायरल हुई थी। यह घटना हरियाणा के रोहतक में हरियाणा रोडवेज बस की है। मीडिया ने उनको रोहतक की बहादुर लड़कियों के नाम से मशहूर कर दिया था और राज्य सरकार ने उनको इनाम और प्रोत्साहन दिया था। पर बाद में जब मामले की खुलकर जांच हुई तो लड़के निर्दोष पाए गए। पर जब तक उनकी ज़िंदगी पूरी तरह बर्बाद हो चुकी थी और जब वे निर्दोष पाए गए तो वे अखबार के बीच के पन्नों में रह गए, ना कि फ्रंट पेज पे, जैसे उन्हें दोषी पाया गया था जब हुआ था। अभी हम रोहतक में थे और अब हम आपको लेके चलते हैं देश की राजधानी में। पाँच साल पहले एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। साल था 2015, जगह थी दिल्ली का तिलक नगर। तस्वीर में आप जिनको देख रहे हैं वे हैं सरबजीत सिंह। दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली जसलीन कौर ने यह फोटो सोशल मीडिया पर डाली थी। उन्होंने उन पर सेक्सुअल हरासमेंट का आरोप लगाया था कि इन्होंने मेरे ऊपर अश्लील टिप्पणी की है। इनके अलावा उन्होंने यह भी बताया था कि सरबजीत सिंह ने उनको धमकी भी दी थी कि कंप्लेन करके दिखा, फिर मैं देखता हूँ तुम्हें। देखिए, मामला तूल जब पकड़ता है जब इसमें कोई पॉलिटिकल एंगल आता है। रोहतक वाले केस में चंडीगढ़ से एमपी और एक्ट्रेस किरण खेर ने उनको सपोर्ट किया था और इस केस में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने। इसके बाद सरबजीत सिंह को दिल्ली का दरिंदा कहा गया। इसके बाद उनकी नौकरी चली गई और दूसरी जगह भी कोई ढंग की नौकरी, कोई ठीक की नौकरी नहीं मिली उन्हें। पर अब 2019 में सरबजीत सिंह को निर्दोष पाया गया है। और आपको बताना चाहेंगे, जिस लड़की ने यह आरोप लगाया था, जसलीन कौर नाम था उनका, वो कभी भी कोर्ट में हियरिंग के लिए नहीं आई। जो ये दो घटनाएं हमने आपको बताई हैं, इससे हमारा ये उद्देश्य है कि हम आपको सिर्फ ये बताना चाहते हैं, हम ऐसी सोसाइटी से बिलोंग करते हैं जहाँ पर ऐसी घटनाएं होने पर बाय डिफ़ॉल्ट लड़कों को ही दोषी माना जाता है। अब हम आपको ताज़ा घटना पर लेके चलते हैं। यह मामला कुछ इस तरह सामने आया जब अनुमा नाम की लड़की ने ट्विटर और इंस्टाग्राम पे कुछ स्क्रीनशॉट डाले। फिर ट्विटर पर यह topic boys locker room trend कर जाता है। इन स्क्रीनशॉट में दिखाया जाता है कि साउथ दिल्ली के स्कूल में पढ़ने वाले 15 से 16 साल के कुछ बच्चे लड़कियों के ऊपर वल्गर कमेंट करते हुए नजर आ रहे थे। इनका इंस्टाग्राम पे bois locker room के नाम से एक प्राइवेट ग्रुप था। देखिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं है जब तक आप एक लिमिट में हो, बिलो the belt हो, बेशक चाहे वो इन बच्चों की हरकतें हो या फेमिनिज्म, पर यहाँ दोनों ने ही लिमिट क्रॉस करी है। इस मामले ने ज़्यादा तूल जब पकड़ी जब दिल्ली कमीशन फॉर वुमेन की चीफ स्वाति मालीवाल ने इस पर ट्वीट किया और दिल्ली पुलिस और फेसबुक को नोटिस भेजा गया और तुरंत एक्शन लेने के लिए कहा गया।
फिर फेसबुक ने एक स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा कि हम ऐसी किसी भी चीज़ को सपोर्ट नहीं करते हैं। वैसे देखें तो ये बस एक फॉर्मेलिटी थी, उन्होंने ये बस इसका रिप्लाई इसलिए किया क्योंकि डीसीडब्ल्यू की चीफ स्वाति मालीवाल ने उनको नोटिस भेजा था और अगर वे इसका रिप्लाई ना करते तो बॉयकॉट फेसबुक ट्रेंड करता था ट्विटर पे। मैं क्यों कह रहा हूँ, जो ट्विटर चलाते हैं वो जानते हैं इस बारे में। अब हम आप लोगों को फिर से ये बताना चाहते हैं, हम ऐसी किसी भी सोच रखने वाले बच्चों को ना ही कोई सपोर्ट कर रहे हैं ना ही डिफेंड कर रहे हैं। अब हम जानते हैं कि आप में से कुछ लोगों का नजरिया हमारे नज़रिए से मेल खाता होगा और कुछ लोग सहमत नहीं होंगे हमारे साथ, तो उनसे रिक्वेस्ट है ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। तो देखिए, इतना कुछ हो जाने के बाद सो कॉल्ड फेमिनिस्ट अपने अपने इंस्टाग्राम पर स्टोरीज डालती हैं। देखिए, अगर आपको कभी कोई बात ज़्यादा सीरियस और सच दिखानी हो तो उसमें या तो किसी महान आदमी का नाम जोड़ दें या कोई फैक्ट लगा दो, तो उससे लोग आपकी बात को ज़्यादा सीरियस लेते हैं। और ऐसा ही एक उदाहरण आपके सामने पेश है।
Now, in those photos were photos of women that are underage, which means that's child porn. So what these people are doing is not only morally incorrect, but also illegal under IP section 292, 293.
आपने देखा कि उन्होंने कहा कि अकॉर्डिंग टू आईपीसी सेक्शन 292, 293 और मेजॉरिटी लोगों को इनका पता ही नहीं होता कि क्या है और लोग इनको सच मान लेते हैं। तो दोस्तों, जिनके अंदर ना दिखे तुम्हें कोई प्रोफेशनलिज्म, तो समझ लेना उनके अंदर है फेमिनिज्म। और अब हम आपको बताना चाहेंगे कि 292 और 293 क्या है। उनके हिसाब से आप किसी भी 20 साल से कम बच्चे को ऑब्सेन सी चीज़ें नहीं बेच सकते, चाहे फिर वो सीडी हो, बुक हो या कोई मैगजीन हो। और अगर जिसने बेचा है उस पर केस दर्ज किया जा सकता है। और दिल्ली पुलिस ने जिन सेक्शंस के अंडर कल उस बच्चे को अरेस्ट किया गया है वो सेक्शन है 465, 471, 469, 509 और आईटी एक्ट के सेक्शन 67 और 67 ए हैं, इनके बिहाफ पर उसको अरेस्ट किया गया है। इसमें कहीं भी 292, 293 नहीं है। और अब मैं यूथ से एक बात कहना चाहूँगा, आजकल ऐसे मामले बहुत आते हैं, इनको शेयर करने से पहले, इनको अपनी स्टोरी या स्टेटस में लगाने से पहले देखो इस बारे में क्या है। कुछ लोगों को यह बात अच्छी नहीं लगेगी पर यह सच है। कुछ लोग सिर्फ इसलिए शेयर करते हैं, इसलिए स्टोरीज और स्टेटस पर लगाते हैं ताकि वो इससे कूल और हैपनिंग लगे, पर इससे सिर्फ हेट मॉन्गरिंग फैलती है। और अब हैरान करने वाली बात यह है कि इतनी सी कम उम्र के बच्चों में यह सोच आई कैसे। और आपको ये तो बात तो पता ही है कि जो चीज़ें हम देखते हैं, जो चीज़ें हम सोचते हैं, वही हम बनते हैं। और जो कि हमने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कैसे कुछ लोग मूवीज़ और वेब सीरीज से इंस्पायर होकर क्राइम्स करते हैं। अगर आपको वीडियो देखनी है तो आई बटन पर ऊपर क्लिक करके देख सकते हो। इन छोटी सी उम्र के बच्चों पर इन चीज़ों का बहुत असर पड़ता है। और हम तो ऐसे देश से बिलोंग करते हैं जहाँ लोग फिल्में देखकर अपना करियर डिसाइड कर लेते हैं, और जो ये चीज़ें मूवीज़ और वेब सीरीज़ में दिखाया जाता है, लोग फिर ये इन, इन्हीं चीज़ों को अपनी रियल लाइफ में करने की कोशिश करते हैं।
और मैं आपको बता दूं, वेब सीरीज़ में किसी को अब्यूज़ करना, बॉडी शेम करना, ये एक आम बात है और यही फिर वे बच्चे करने की कोशिश कर रहे थे। कहीं ना कहीं हमारी एक सोसाइटी भी जिम्मेदार है इसके लिए। और अब हम अपने अगले पॉइंट पर आना चाहेंगे कि मीडिया में इनको क्रिमिनल्स की तरह दिखाया जा रहा है। अभी इनकी उम्र सिर्फ 15-16 साल है। ये हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनको जेल की चौखट की जगह प्रॉपर काउंसलिंग की ज़रूरत है, क्योंकि अगर उनको जुडिशियल प्रोसेस में लाया गया तो यह उनकी सोच को और ज़्यादा वायलेंट कर सकता है। सोचो, अगर उनको क्रिमिनल एनवायरनमेंट मिलता है तो उन पर मेंटली किस तरह का प्रभाव पड़ेगा। हम ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उम्र, उनकी उम्र सिर्फ 15-16 साल की है और उनके सामने उनका पूरा फ्यूचर पड़ा है और उनको प्रॉपर काउंसलिंग दी गई तो क्या पता उनकी मेंटल स्टेट में बदलाव आ जाए। ये था हमारा एक पर्सनल ओपिनियन, और आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।